Hi, welcome back to our channel CodingXpert. Myself Mahesh Kumar Kumawat. I hope all of you are well and good. और आज की video में अपन सीखेंगे smart dashes, smart insert और smart quotes का क्या यूज़ है और ये जो तीनों टेक्स्ट फील्ड की प्रॉपर्टीज़ है इनका कैसे हमें यूज़ करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं practical implementation. Practical implementation start करने के लिए अपन सबसे पहले लॉन्च करते हैं Xcode को। फाइल पे जाइए, न्यू पे जाइए और एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट कर लीजिए। प्लेटफॉर्म सेलेक्ट कर लीजिए, ऐप सेलेक्ट कर लीजिए, then next पर क्लिक कर दीजिए। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो स्मार्ट प्रॉपर्टीज़ से रिलेटेड है, smart insert, smart dashes और smart quotes से। तो अपन प्रोजेक्ट का नाम दे देते हैं स्मार्ट प्रॉपर्टीज़ और नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। जिस भी फोल्डर में प्रोजेक्ट सेव करवाना वो सेलेक्ट कर लीजिए, then create पर क्लिक कर दीजिए। इसको फुल स्क्रीन कर लेते हैं अपन और स्टोरी बोर्ड पे आ जाते हैं। तो अपन आज डिस्कस कर रहे हैं टेक्स्ट फील्ड की प्रॉपर्टीज़। तो अपन यहाँ पे क्या करते हैं, तीन टेक्स्ट फील्ड ले लेते हैं। तो प्लस पे क्लिक कीजिए, UITextfield, इसके कंस्ट्रेंट सेट कर देते हैं अपन ट्वेंटी ट्वेंटी और ये top से हंड्रेड कर देते हैं इसको। और हाइट क्या ले लेते हैं इसकी, ये रहने देते हैं, ठीक है। अब मैं इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, यहाँ से दो टेक्स्ट फील्ड और लेने हैं तो कॉपी पेस्ट कर देते हैं, कंस्ट्रेंट सेट कर देते हैं इसके वापस से ट्वेंटी ट्वेंटी और एक टेक्स्ट फील्ड और ले लेते हैं अपन। तो अपन ने तीन टेक्स्ट फील्ड लिए, एक पर अपन अप्लाई करेंगे smart insert, एक पर अप्लाई करेंगे smart dashes और थर्ड जो है उस पर अप्लाई करेंगे अपन smart quotes. तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो smart dashes, smart insert और smart quotes. तो आपकी ये तीनों प्रॉपर्टीज़ है और इनिशियली ये क्या रहती है, डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट का मतलब है कि ये प्रॉपर्टीज़ ऑलरेडी अप्लाइड है। तो सबसे पहले अपन डिस्कस करते हैं smart insert. तो यहाँ पे आप देख सकते हो डिफ़ॉल्ट, नो और येस। नो का मतलब smart insert हमें नहीं अप्लाई करना है और येस और डिफ़ॉल्ट का मतलब सेम ही होता है कि आपको smart insert का यूज़ करना है। Then smart quotes, इसकी भी वही तीन कॉन्फ़िगरेशन होती है, डिफ़ॉल्ट, येस, नो। येस और डिफ़ॉल्ट सेम है, मतलब येस ही है उसका मतलब ही डिफ़ॉल्ट का, और नो का मतलब होता है कि हमें smart quotes का यूज़ नहीं करना है, ठीक है। तो दोस्तों इन टेक्स्ट फील्ड को डिफ्रेंशिएट करने के लिए अपन इन पे पहले सोल्डर टेक्स्ट डाल देते हैं। तो जो हमारा पहला टेक्स्ट फील्ड है उसमें अपन smart dashes का यूज़ कर लेते हैं और जो हमारा सेकंड टेक्स्ट फील्ड है उसको अपन बना देते हैं smart insert.
ये Smart Insert के लिए अपन यूज़ करेंगे और जो थर्ड हमारा टेक्स्ट फील्ड है उसको यूज़ करेंगे अपन smart quotes के लिए। तो यहाँ पे अपन क्या है, कंफ्यूज नहीं होंगे, इनको डिफ्रेंशिएट करने में ये हेल्प करेंगे। तो चलिए पहला Smart Dashes है तो इसको क्या कर लेते हैं, Smart Dashes को येस कर लेते हैं और फिर Smart Insert और थर्ड वाला जो smart quotes, तो थर्ड टेक्स्ट फील्ड पे smart quotes यस कर देते हैं। अब अपन क्या करते हैं, इसको रन करवा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा Smart Dashes है ये कैसे वर्क करेगा। जैसे मैंने सिंगल हाइपन प्रेस किया, फिर सेकंड हाइपन प्रेस किया, तो इसने क्या किया, कन्वर्ट कर दिया टू हाइपन्स को एक शॉर्ट डैश के अंदर। फिर मैंने क्या किया, थर्ड हाइपन प्रेस किया, फोर्थ किया, तो इसने क्या कन्वर्ट कर दिया, फोर हाइपन्स को एक लॉन्ग डैश के अंदर कन्वर्ट कर दिया। मैंने फिफ्थ हाइपन प्रेस किया, सिक्स किया, देन इसने क्या किया, एक एक्स्ट्रा लॉन्ग डैश बना दी है। अब उसके बाद में मैं सेवन इंसर्ट करूँगा तो आप यहाँ पे देख रहे हो एक स्पेस आ रहा है, फिर से ये सीक्वेंस को रिपीट करता है और ये क्या करता है, टू हाइपन्स को कन्वर्ट करता है एक शॉर्ट डैश के अंदर, फोर हाइपन्स को कन्वर्ट करता है एक लॉन्ग डैश के, और सिक्स हाइपन्स को कन्वर्ट करता है एक एक्स्ट्रा लॉन्ग डैश के अंदर। तो ये यूज़ है आपका। देखिए यहाँ पे सीक्वेंस कंटिन्यूसली चलता जा रहा है। अगर मैं टू ही हाइपन यूज़ करूँगा तो ये क्या करेगा, एक शॉर्ट डैश बना देगा। तो ये आपकी Smart Dash प्रॉपर्टी थी। सेकंड है आपकी Smart Insert. जैसे मैं मेरा नाम लिख रहा हूँ, my name is Mahesh Kumar Kumawat, ठीक है। यहाँ पर मैं टैब की को दो बार अगर प्रेस कर देता हूँ तो ये इसने जैसे फुल स्टॉप ऐड कर दिया लास्ट में। तो इसका मतलब ये है कि इसने ये आइडेंटिफाई किया कि ये सेंटेंस यहीं पे कंप्लीट हो चुका है, तो इसने स्मार्टली क्या किया, एक डॉट ऐड कर दिया सेंटेंस के बाद में। अगर जैसे यहाँ पे यहाँ से मैं कुमार को कट कर लेता हूँ तो कट करने पे क्या होगा, जो कुमार के दोनों साइड में स्पेस है वो क्या होगा, एक सिंगल स्पेस ही बचेगा। जबकि यहाँ पे क्या होना चाहिए, एक स्पेस इधर एक इधर का स्पेस, तो दो स्पेस होने चाहिए, जबकि टू करेक्टर का स्पेस नहीं होके सिंगल करेक्टर का स्पेस हो जाएगा। जैसे मैंने कट किया तो यहाँ पे सिंगल करेक्टर का स्पेस ही रहा। तो ये क्या है, स्मार्टली इसको इंसर्ट करता है, मतलब कि ये समझ जाता है कि मुझे क्या करना है। अगर मैं यहाँ पे जैसे महेश के बाद में अभी स्पेस नहीं है और मैं अगर पेस्ट करूँगा कुमार को, तो ये क्या किया इसने स्पेस ऐड कर दिया महेश और कुमार के बीच में। अब जैसे अगर मैं यहाँ पे इसके पहले अगर पेस्ट करता हूँ तो ये क्या करेगा, इस और कुमार के बीच में स्पेस ऐड कर देगा। तो जो हमारा Smart Insert है वो क्या करता है, कट पेस्ट डिलीट पे स्पेसिंग को मैनेज करता है। अगर आप पेस्ट कर रहे हो तो स्पेस को ऐड कर देगा, जैसे वो लेफ्ट साइड में हो या राइट साइड में हो, जिधर भी उसके स्पेस ऐड नहीं है उधर स्पेस ऐड कर देगा। और अगर आप डिलीट कर देते हो तो वो स्पेस, अगर टू स्पेस दोनों साइड में है तो वो सिंगल स्पेस आपके लिए ऐड कर देगा। तो ये थी आपकी Smart Insert Properties. अब नेक्स्ट आपकी जो प्रॉपर्टी है वो smart quotes है। जो आपकी smart quotes प्रॉपर्टी है वो क्या करती है, फिट मार्क्स को कन्वर्ट करती है इन्वर्टेड कोमा के अंदर, और जो इंच मार्क होता है उसको कन्वर्ट करती है ये सिंगल इन्वर्टेड कोमा के अंदर। तो इसके लिए अपन क्या करते हैं, इनपुट आउटपुट में जाते हैं और कीबोर्ड ओपन कर लेते हैं, तभी आप अच्छे से समझ पाओगे। तो जैसे मैं यहाँ पे देख रहे हो आप, ये मैंने प्रेस किया तो ये इन्वर्टेड कोमा के अंदर आया। जैसे मैं यहाँ पे I am लिखता हूँ तो ये सिंगल इन्वर्टेड कोमा यहाँ पे ये बन गया है। यहाँ पे देखिए, ये देखिए आप, तो ये आपकी जो है प्रॉपर्टी है वो smart quotes, जिसके अंदर क्या होता है, जो आपका इंच मार्क है वो कन्वर्ट हो जाता है सिंगल इन्वर्टेड कोमा के अंदर, और जो फिट मार्क है वो कन्वर्ट हो जाता है आपका इन्वर्टेड कोमा के अंदर। तो चलिए अपन अब ये तो प्रॉपर्टीज़ अपन ने येस करी थी तो ये इसका यूज़ हो गया। अब नो करते हैं तो क्या होगा, ठीक है। तो अपन स्टॉप करते हैं इसको, तीनों प्रॉपर्टीज़ को यहाँ पे नो कर देते हैं, smart quotes को नो कर देते हैं, Smart Insert को यहाँ पे नो कर देते हैं और Smart dashes को भी नो कर देते हैं। अब इसको रन करा देते हैं वापस से। तो यहाँ पे देखिए, अब मैं हाइपन प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे देखिए सारे हाइपन क्या आ रहे हैं, इंडिविजुअल आ रहे हैं, कोई भी कन्वर्ट नहीं हो रहा है। तो ये क्या है, अपन ने जो प्रॉपर्टी थी Smart dashes की उसको डिसेबल कर दिया है कि वो अप्लाई नहीं होगी, हाइपन जो भी आएंगे वो इंडिविजुअल ऐड होते जाएंगे। तो ये हाइपन्स हमारे सिंगल सिंगल आ रहे हैं, कोई कन्वर्ट नहीं हो रहा शॉर्ट डैश में, लॉन्ग डैश में या एक्स्ट्रा लॉन्ग डैश के अंदर। जब हमें Smart dashes property use नहीं करनी होती है तो हम उसको नो कर सकते हैं। अब Smart Insert के अंदर जैसे मैंने लिखा था my name is Mahesh Kumar Kumawat, मैंने यहाँ पे दो बार ऐसे टैब की प्रेस करी थी तो यहाँ पे डॉट ऐड हो गया था। तो यहाँ पे देखिए आप टू टैब कीज प्रेस की बट डॉट ऐड नहीं हुआ है, इसका मतलब उसने आइडेंटिफाई नहीं किया है कि सेंटेंस कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ। तो वो Smart Insert का यूज़ था। जैसे अब मैं यहाँ से कुमार को अगर कट करता हूँ तो देखिए आप दो स्पेस बच रहे हैं, एक इधर और एक इधर। तो ये इसने क्या किया कि स्मार्टली आइडेंटिफाई नहीं किया है कि मुझे इस स्पेस को सॉर्ट करना है। अगर मैं जैसे यहाँ पे कुमावत से पहले कोई स्पेस नहीं देता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करता हूँ तो ये क्या करेगा, कुमार कुमावत के बीच में स्पेस इसने ऐड नहीं किया है, तो इसने आइडेंटिफाई नहीं किया है स्मार्टली। अगर अपन ने Smart Insert यहाँ पे यूज़ किया होता तो मेरे को पेस्ट करने के बाद में ऑटोमेटिकली कुमार और कुमावत के बीच में स्पेस ऐड हो जाता। तो जब हम Smart Insert property का यूज़ करते हैं तो ये क्या करती है, बेसिकली स्पेसिंग को मैनेज करती है। ये तीनों जो स्मार्ट प्रॉपर्टीज़ होती है ये यूज़ आती है जब आपको एडिटिंग वगैरह करनी हो या कुछ लॉन्ग डिस्क्रिप्शन लिखना हो, तब ये आपके यूज़फुल रहती है।
और नेक्स्ट हमारा जो smart quotes का है इसको भी देख लेते हैं, कीबोर्ड ओपन करते हैं इसके लिए अपन। और यहाँ पे देखिए जब मैं इन्वर्टेड कोमा प्रेस किया मैंने तो इसने फिट मार्क के अंदर इसको ऐड कर दिया है, इसने कन्वर्ट नहीं किया इन्वर्टेड कोमा के अंदर। अब जैसे मैं अगर ये वाली स्पेसिंग देता हूँ और वापस से सिंगल इन्वर्टेड कोमा का यूज़ करता हूँ तो इसने क्या किया, एक इंच मार्क ऐड कर दिया, जबकि इन्वर्ट सिंगल इन्वर्टेड कोमा इसको ऐड करना होता है। तो जब हम प्रॉपर्टीज़ smart quotes का यूज़ नहीं करते हैं तो जो हमारा इन्वर्टेड कोमा है वो आता है फिट मार्क के अंदर, और जब हम सिंगल इन्वर्टेड कोमा प्रेस करते हैं तो ये इंच मार्क के अंदर ऐड कर देता है। तो ये हमारी तीनों प्रॉपर्टीज़ थी। अब अपन देख लेते हैं कि डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन अगर होता है इन तीनों प्रॉपर्टीज़ का तो कैसे बिहेव करता है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर हम इन तीनों को डिफ़ॉल्ट कर देते हैं तो इसका मतलब है कि ये जो प्रॉपर्टीज़ है वो येस है। तो मैं ये तीनों प्रॉपर्टीज़ ये डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ और इसको रन करा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए Smart Dashes में हाइपन्स प्रेस कर रहा हूँ तो ये देखिए आप यहाँ पे वही हो रहा है, जैसे टू हाइपन्स कन्वर्ट हो रहे हैं किसके अंदर, एक शॉर्ट डैश के अंदर, और फोर हाइपन्स कन्वर्ट हो रहे हैं एक लॉन्ग डैश के अंदर, और सिक्स हाइपन्स कन्वर्ट हो रहे हैं एक एक्स्ट्रा लॉन्ग डैश के अंदर। अब यहाँ पे मैं Smart Insert का देख बता देता हूँ आपको। My name is Mahesh Kumar Kumawat. मैं दो बार टैब की प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पे डॉट ऐड हो गया है। इसको कट करूँगा तो यहाँ से क्या होगा, जो दोनों तरफ स्पेसिंग है वो टू करेक्टर की नहीं होके सिंगल करेक्टर की स्पेसिंग रहेगी। तो ये जब अपन ने डिफ़ॉल्ट किया तब भी ये सी हो रहा है। और smart quotes के लिए अपन देख लेते हैं, इसको कीबोर्ड ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे जैसे मैं इन्वर्टेड कोमा प्रेस कर रहा हूँ तो ये इन्वर्टेड कोमा में आ रहा है, और जब मैं सिंगल इन्वर्टेड कोमा प्रेस कर रहा हूँ तो ये सिंगल इन्वर्टेड कोमा के अंदर ही आ रहा है। जबकि अगर हम नो कर देते हैं तब क्या होता है, ये फिट मार्क और इंच मार्क के अंदर प्रेजेंट होता है। तो दोस्तों ये थी हमारी टेक्स्ट फील्ड की तीनों प्रॉपर्टीज़, और मैं आशा करता हूँ कि आज का टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। हमने प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन के साथ में इसको देखा है। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उनको रिजॉल्व करूंगा। और अगर इसके अलावा भी iOS application development से रिलेटेड कोई भी आपकी क्यूरी है वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं उनको रिजॉल्व करूंगा। और मैं आशा करता हूं कि आज का टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, और इस टॉपिक का सोर्स कोड आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। Bye bye, have a good day, thank you.